दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि 27 जनवरी 2020 को मानिनिय श्रम मंत्री के साथ अशोक राउजी की बैठक होने को थी वो बैठक हो चुकी है उस बैठक में क्या हुआ क्या फैसला लिया गया पूरे डिटेल से मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ वीडियो को चैसे को शेला ने से पहले आपको कुछ बात के लियर कर देता हुum मैं जो भी नियूस रहता हूं नियूस प्रसे देता हूं या फिर witness roll और नियस के ऐपsin हैं नियूस को आलवा कोई बी नियूस मैं अपनी तरफ से नही बनाता इ। उस लोग मुझे कमेंट करके कहते हैं क आप ये fake news देना बंक कर दें तो मैं आपको बता दूँ आपकी जानकरी के लिए कि हम कोई भी fake news नहीं देते हैं हम केबल ये काम करते हैं कि जो भी news निकल कर आती है उसको आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं कोई भी news अपनी तरफ से नहीं बनाते हैं और नहीं कोई आपको को जानकरी देते हैं आप तो कमेंट बॉक्स में आके लिखिए गा क्या वाकई में आपको ऐसा लगता है क्या मैं फेक न्यूज मनाता हूं या फिर नहीं मनाता नीचे कमेंट बॉक्स में जरूरु बताएगा जिससे कि आगे मुझे नियूज देने में मदद मिलेगी वीडि होगे ठीक नीचे एक लाल लंग का सब्सक्राइब का वेटन दिख रहा होगा आप उसको दवाई हो दवाने के बाद एक बेल का ऐकोन आएगा आप उसको जरूर दवाएं जिससे की जब सक्षम बनायानी के लिए के सरकार अपने अजदान को बढ़ाने और बास्तिफिक पेंशन पर कुछ पेंशन पर हमारा अजदान भी स्विकार कर रही है मांग कर रहा है दिनांक साथ बारा दोजा उन्निस के दिल्ली आंदुलंग की सफलता के बाद मानिनी अश्रम मंत्री जी उनके सची बिस्तर के अधिकारिओं के साथ दिनांक 12-12-12-19 को निसी के प्रतिनिदियों की मेंटिंग कर आई थी दिनांक 21-12-12-19 को फिर मानिनी अश्रम मंत्री जी ने संगठन द्वारा की गए दिनांक 20-8-12-19 के प्रस्ताप समान पूर्बक समाधान हे तू श्रम मंत्र में सची विस्तर के अधिकारियों के साथ मीटिंग कराई जिसमें मैं स्वायम अपने एनेसी के साथ सदस्य प्रतिदियों के साथ सहभागी रहा और मांगो को पूरा करवाने हैं तू हमारे द्वारा सभी डॉकुमेंट्स प्रस्तुत कर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन क माधियम से एक एक पॉइंट पर विस्तार सहित हुई यह मीटिंग करीब चार घंटे चली साथ हमारी मांगे कैसे हो सकती इस विस्तार से चर्चा की गई हमारे पेंशन धारक सरदस्यों के रोश को देखते हुए संगठन ने दिनांग 26 एक दोजार बीस से पूरे देश में करनी की तीनांग 27 एक दोजार बीस को दिल्भी आकर चर्चा के लिए मंतरित किया नियोजित कारीकरम के अनुसाइब 27 है 2020 को मेरे साथ हमारा तीन सदस्य प्रतिदी मंडल मानिय श्रम मंतरी जी के बंगले पर मिला और उनसे चर्चा की मानिय श्रम मंतरी जी ने ठीक 11 परिस्ताप पर चल रही कारवाई पर पूरी जानकारी हमारे छेस सदासिये प्रतिनी मंडल को दी इसके बाद मानिनिये श्रममंत्री जी के साथ पुनहः सफल चच्छा हुई जिसके अनुसार श्रममंत्री जी ने बताया कि हमारी मंगो के संदर्ण में दिनांक बीस आट दो जल्दी से जल्दी ने लिया जा रहा है और दिनांक 26 जनवरी 2020 के अंदोलन को बापिस लेने के लिए संगटन को धन्यवाद दिया हमारी ओर से मानिनिये मंत्री महदर से दिनांक 15 फरवरी 2020 तक हमारी मंगो को मंजूर करने के लिए इस पच्छूर्प से बिनवत्रा के संदर्म में सरकारी आदेश द्वारा जारी नहीं होता तब तक जारी रहेगा जेश्ट बारस रेश्ट बारस कमांडर शोक राउत रश्टी अद्यक्षिव हां पर किलियर हो चुका है कि 15 फरवरी 2020 तक हो सकता है आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट आपको मिल जाए जैसे ही कोई अफीशियल अपडेट आएगी मैं कोशिश करूँगा कि वो अपडेट आप तक सबसे पहले पहुचा सको दोस्तों अब आप आप लोगों कमेंड करके मुझे जल्दी से बता दीजिया आप लोगों के इसाब से श्रम मंदरी पेंशन में कितनी बढ़ोतरी कर सके और अपना खायले कीगा फ्रम लगात होगी तैंक यू